हलो दोस्तो मभीयल शर्मा और आप सभी का मारे नए वीडियो पर बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो जैसा आप सामने देख सकते हैं यह जी प्लस फाइब की बिल्डिंग है जिसके अंदर टोटल टू बैडरूम और थ्री बैडरूम के 30 फ्लेट है जेडिय अपूड यह प कर सकते हैं क्योंकि यह फाइनल स्टेज में बिल्डिंग है और जो प्री बुकिंग है उसमें आपको रेट भी बहुत यह फोडेबल मिलने वाली है जब यह कंप्लीट हो जाएगी तो जल्दी से आप इसका फाइदा उटा सकते हैं अब बात करते हैं यहां की लोकेशन की यह गांधीपत वेस्ट के पास की लोकेशन है मानस हमें यह हंसे 50 km दूर दूसरी तरफ 5 km दूर यहां से अजमेय रोड और और ऐपास आमरर किस्टे तो इस बिल्डिंग का जो नाम है वो है स्री किर्षना रेजिडेंसी और जिस कोलोनी के अंदर यह है वह है अमरित बियार दोस्तो पास में ही यहां पर जो यह रस्ता आप देख रहे हैं यहां पर लो फ्लोर वस आती है 33 नंबर की तो ट्रंस्पोर्टेशन की कोई भी इस बिल्डिंग के रूफ टॉप पर आपको जिम और गार्डन जैसी सारी फेसिलिटी दी जा रही है तो चलिए दोस्तों बिल्डिंग को देख लेते हैं अंदर से और फ्लेट भी तो वीडियो में बने रही है लास्ट तक वीडियो पसंद आए तो लाइट शेर और सब्स चलिघ से प्लेटो सिस्टम यहां पर बिल्डिंग के अंदर दिए गया है तो आप डोन ऊप्षर से छोज़र सकते हैं तो यह पूरा इस सामने लिट ओर यह यहां सामने सामने श्टैर्स में बिल्डिंग के चारो तरफ आपको बांट्री दी गई यह देख सकते हैं तो दोस्तो चली चलते हैं डाइरीट फ्लेट में अगर आपको फ्लेट विजिट करवाते हैं तो दोस्तो अब हम देख लेते हैं two bedroom का फ्लेट उसके बाद में हम देखेंगे three bedroom का फ्लेट दोस्तो building के अंदर पाने की facility है individual जल बोलिंग है और साथ में जो सीवरेज का है वो स्टीपी प्लांट लगाट दिया जा रहा है तो यहां पर जैसे आप एंटर होते हैं तो यहां पर तेरा बाई सत्रा का इस्पेशियस होल दिया गया है एक अच्छे साइस का यह होल है और यह देखिए इसके अंदर आपको बहुती शांदार फॉल्सलीन की डिजायार कचे दी जा रही है एलेडी लैड के साथ यहां पर एंटर होते ही लेफ्ट साइड में बड़ा एलेडी पैनल है वुडन का है रेट्स के साथ अभी काम चली रहा है कंप्लीट होने को है जल्दी ही और इधर की दरब आप देखत है तो यह वह स्पेसल है दोस्तों यहां पर कोमन वह शुरूम है अच्छा इस पैस है और जो सेनेटर की जो फिटिंट से हो सभी के सभी ब्रांडेड यूज लिए तो यह दिखिए सबसे पहले नक्सा बता देता हूं यह सामने केच्छन है इसके बाद में इधर बैडरूम है फिर इधर बैडरूम है तो सबसे पहले आपको ओपन का जो मोडूलर की चन है वो दिखा देते हैं 9 भाई 10 अप्रोट्स इसकी साइज है टोप और बोटम दोनों में आपको कबिनेट की फेसलिटी दी गई है फोल्सलिंग की डिजाइन है सामने टी तरफ बड़ी विंड में और यह देखिए एसी का पॉइंट आपको सभी बैडरूम में हॉल में दिया गया है यह फॉल्सलिंग की डिजाइन है और यहां पर वाडरोब का ओप्शन है फुल लेंध के अंदर बराबर में विंडो है और यह दोर है और यह इसकी वालकोनी है यह देखिए अच्छ आपको इस फ्लेड की साइज तो अप्रोट्स 1000 स्कॉर फिट के अंदर यह बना हुआ है तो रेट की हम बात करें तो जो डिमांडेबल प्राइस है वह 36 लाड़ोबे की सेमी फॉर्निस्ट की तो यह है दूसरे नमबर का बैडरूम साइज अप्रोट्स 12 भाई चाउदा की है अच्छी साइज के बैडरूम यहां पर आपको दिया गया है और यह इसकी फॉलसलेंग की डिजाइन सामने यह तरब वाडरोप है बराबर में विंडो है और अटेच में वोश्रूम भी है यह दिखिए और बहुत यह अच्छी स्पेस का वोश्रूम है और दोनों बैडरूम में दो वालकोनी दी गड़ी है टू बैडरूम के फ्लेट में यह देख सकते हैं दूसरे नमबर की वालकोनी तो चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं थ्री बेडरूम का जो फ्लेट है वो दोस्तों यह है थ्री बेडरूम का फ्लेट और जैसे आप एंटर होते हैं तो एक अच्छे स्पेस का होल यहाँ पे दिया गया है तेरा भाई 16 इसकी अपरोट साइज है दो भाई 4 की फ्लोरिंट टाइल है और यहाँ पे एंटर होते हैं आपके राइट साइड में LED पैनल है गुडन का रेट्स के साथ साइड वोल पे वोल पे पर है और बहुत ही शांदार पॉलसलेंट की डिजाइन है यह देख सकते हैं LED लाइट के साथ सामने की तरफ आपको ओपन कीचन दिया हुआ है पहले नमबर का बैडरूम है दूसरे नमबर का और यह तीसरे नमबर का इधर भी आपको यह डिजाइन बनागी दी गई है यह देखिए तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं बहुत ही अच्छे स्पेस का modular किचन साथ भाई 14 की साइज में यह बना हुआ है बहुत ही अच्छा स्पेस है अपर और लोवर दोनों तरफ आपको क्रेबिनेट की पैसिलिटी दी गई है फॉर्सलिंग की डिजाइन भी दी गई है यह देखिए विंडो भी है थाकि वेंटिलेशन परोपर यहाँ पर आपको मिलता रहे है और इस तरफ हम चलते हैं तो यह है पहले नमबर का बैडरूम जो बहुत ही अच्छे स्पेस में है 11 बाई 12 अप्रोट्स इस बैडरूम की साइज है साइड वॉल पर आप देखते हैं तो वॉल पेपर यहाँ पर लगड़के दिये जा रहे हैं फुल लेंथ में वाडरोप है फॉल सलिंग की डिजाइन है और यहाँ पर देखते हैं तो अटेच में वोश्रूम भी है यह देखिए बहुत ही अच्छे इस पेस का वोश्रूम है आप देख सकते हैं इस पेस उपर तक आपको यहाँ पर टाइल दी जा रही है और दोस्तो इस तरफ विंडो है डोर है और यह इसकी वालकों है यह देखिए यह बाहर का व्यू है चलिए दोस्तो अब देखते हैं दूसरे नंबर का बैडरूम दोस्तो यह है दूसरे नंबर का बैडरूम साइज अपरोट्स 12 बाई चाउदा की है साइड वोल पे वोल पेपर है यहाँ पे आप देखते हैं तो विंडो है दोनों तरफ और यह इसकी पॉलसलिंग की डिजाइन यहाँ पे वाडरोप है वुडन की अटेच में वोश्रूम है और वोश्रूम सभी के सभी इस्पेसियस है आपने भी नोट किया है और जो बैडरूम है वह भी बहुत अच्छी साइस के अंदर यहाँ पे अवेलेबल है और यह डोर और यह इसकी दूसरे नंबर की वालकोनी यह देखिए अब आपको दिखाते हैं तीसरे नंबर का बैडरूम दोस्तों इस फ्लेट की साइस के हम बात करें तो 1400 स्क्वाइर विट के अंदर अप्रोट से यह बना हुआ है और रेट के हम बात करें तो 46 लाट रूपर की रेट है नेगोशियबल है सेमी फंडिस की यह रेट है यह है कोमर गोश्रूम यह देखिए इस पेस और यह है तीसरे नंबर का बैडरूम और दोस्तो इसकी साइज की बात करें तो बारा भाई चाहूदा अप्रोच इसकी साइज है अच्छा स्पेस है यह देखिए फॉलसलिंग की डिजाइन है एसी का पॉइंट आपको सभी रूम में बैडरूम में दिया गया है और यह इस वोल्ट पे वाल पेपर लगाए गए है इस तरफ आप देखते हैं तो विंडो है यह देखिए इस तरफ वार्ड रोप है दोस्तो अगर आपको यह प्रोजेक्ट पसंद आया हूँ यह फ्लेट आपको पसंद आया है और आप चाते हैं विजिट करना तो जो सामने स्क्रीन के उपपर नंबर आ रहे हैं उन पे आप डाइरेक्ट बात कर सकते हैं विजिट कर सकते हैं और अपना गर सही रेट में अफॉर्डेबल प्राइस के अंदर गुट कर सकते हैं वीडियो आपने देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद